सिर्फ 15 minute में ये कुरकुरी और Rasili Jalebi बन जाएगी दोस्तों और हलवाई जैसा टेस्ट मिलेगा। और मेरे चटोरों कैसे हो आप? इसमें कोई भी अतरंगी चावल का आटा, कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट वगैरह नहीं डालना पड़ेगा। कम सामान में बन जाएगी जलेबी और गारंटी है कि हलवाई जैसी बनेगी। तो चलिए बनाते हैं। पहले चाशनी बनाएंगे दोस्तों, सबसे ज़्यादा उसी में टाइम लगेगी। एक टोपिया गरम कर लीजिए, उसकी हाइट ज़्यादा होनी चाहिए। आप चाहो तो ऐसा सॉस पैन भी गरम कर सकते हो। बस बड़ा बर्तन मत लीजिएगा क्योंकि फिर चाशनी में डूबेगी नहीं ना जलेबी। यहाँ पर मैंने चीनी ली है, ये एक कटोरी चीनी थी और मैं एक और कटोरी इसमें चीनी डाल रहा हूँ क्योंकि हम लोग को चाशनी ज़्यादा चाहिए जलेबी को डुबाने के लिए। अब हम लोग इसमें पानी डाल देंगे। ये मैंने एक कटोरी इसमें पानी डाला है। आप ये रेसिपी डेढ़ कटोरी चीनी से भी बना सकते हो और चिंता मत कीजिए, ये मैक्सिमम चाशनी ख़त्म हो जाएगी, सारी जलेबी पी लेगी ना। इसमें टेस्ट के लिए आप हल्का सा इलायची का पाउडर डाल सकते हो या फिर एक इलायची को कूट कर भी डाल सकते हो। इसको मिक्स कीजिए और मीडियम फ्लेम पर गर्म होने दीजिए। एक बात बोलना भूल गया दोस्तों, इसमें हम लोग को कलर डालना पड़ेगा क्योंकि हलवाई लोगों को आपने देखा होगा बैटर में कलर नहीं डालते हैं, चाशनी में कलर डालते हैं। ये मैंने केसर येलो कलर लिया है, ये इसमें डाल देते हैं और इसको मिक्स करेंगे। जो कलर की आपकी चाशनी है ना, वही कलर की आपकी जलेबी बनेगी। तो मेरे को कलर हल्का सा लाइट लग रहा है और आपसे क्या छुपाना, मैं हल्का सा कलर इसमें और डाल रहा हूँ। आप चाहो तो केसर भी डाल सकते हो, मेरे पास घर में अभी नहीं था तो मैंने नहीं डाला है। तो चलिए चाशनी बनती रहेगी, हम लोग बैटर बनाते हैं जलेबी का। उसके लिए आप एक ऐसा मिक्सिंग बोल ले लीजिए। इसमें हम लोग मैदा डालेंगे। ये एक कटोरी मैदा है, कटोरी वही है जिससे चीनी नापी थी, तो मतलब चीनी मैंने डबल इस्तेमाल करी है मैदा से। अब हम लोग इसमें एक चम्मच घी डालेंगे और साथ ही में जो हम लोग को इंस्टेंट फर्मेंटेशन देगा ना, वो इनो है, तो एक पैकेट इनो इसमें डल जाएगा। अगर मैं आपको ग्राम का हिसाब बताऊं तो सवा सौ ग्राम मैदा है, दस ग्राम के आसपास घी है ये, और पाँच ग्राम हम लोग ने इनो इस्तेमाल किया है। अब इन तीनों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और ये बहुत हल्का हो जाएगा। जैसे हम लोग मोइन करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसको मिक्स करना है। तो चलिए ये अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। अब हम लोग इसमें पानी डालेंगे। पानी भी एक कटोरी ही डलेगा, लेकिन एक बार में सारा मत डालिएगा क्योंकि इनो का भी रिएक्शन होगा ना इसमें। थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालिए और कम से कम गुठलियों वाला बैटर बना लीजिए। चिंता मत करिए, इसमें हम लोग को इनो के बबल्स को रोक कर नहीं रखना है, अच्छी तरह इसको फेंटिएगा। इनो का जो रिएक्शन है ना, उसको ख़त्म ही करना है पूरा। थोड़े बहुत लम्स तो इसमें रहेंगे ही दोस्तों, लेकिन कोई बात नहीं, मैंने बहुत बार बनाई है ऐसे जलेबी और परफेक्ट बनेगी। अपना बैटर बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हो कैसे इसमें लेस बन रही है ना।
ये बिल्कुल सही बना है, इसमें इंस्टेंट खमीर वाला काम हो चुका है और साथ ही में उसको हम लोग ने मिक्स कर दिया है, जिस वजह से अपनी जलेबी कुरकुरी बनेगी। तो अब क्या चीज़ का इंतज़ार है, चलिए हम लोग एक पैन गरम करते हैं। तई नहीं होती है ना हम लोग के पास, तो ऐसी फ्राई पैन इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप एक कढ़ाई भी इस्तेमाल कर सकते हो। कढ़ाई ऐसी लीजिएगा जो चपटी हो नीचे की तरफ से। इसमें अब हम लोग तेल या घी डाल देंगे और फ्लेम को हाई रखिएगा। ज़्यादा तेल या घी नहीं डालना है दोस्तों, पौना इंच के आसपास रहना चाहिए। अब देखिए मैंने इसको पौना इंच के आसपास रखा है और इसको तेज़ आंच पे गर्म होने देंगे। अपनी जो चाशनी थी वो भी पक चुकी है पूरी, बस इसमें एक उबाल लाना होता है क्योंकि हम लोग ने जो मेजरमेंट लिया है ना चीनी और पानी का वो सही है, तो बस एक उबाल लेकर आइए, अपनी चाशनी रेडी हो जाएगी। ये आधी करछी चाशनी अपने टोपिया में और इतनी सही रहेगी, अगर इससे कम होगी तो डुबाने में प्रॉब्लम आएगी। तो चलिए अब गैस बंद कर देते हैं चाशनी की और बैटर के पास जाते हैं। बैटर जो हम लोग ने बनाया था ना वो आप एक सॉस की बॉटल में डाल दीजिए या फिर दूध की थैली में डाल दीजिए। मेरे पास ये केक वाली पाइपिंग बैग पड़ी थी तो मैं वही इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये मैंने बहुत पहले ख़रीदी थी और ये पड़ी थी तो मैं यही इस्तेमाल कर रहा हूँ। कोई भी प्लास्टिक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको मैंने ग्लास में उल्टा लगा दिया है ताकि बैटर डालना आसान हो जाए इसमें। और जो बैटर हम लोग ने बनाया था ना, ये मेरे को गाढ़ा लग रहा है हल्का सा, तो मैं इसमें एक चम्मच पानी डालकर मिला लेता हूँ। बैटर ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए वरना जलेबी को बनाने में मुश्किल आएगी। अब ये बैटर सही लग रहा है तो अब इसको पाइपिंग बैग में डाल देते हैं। वैसे जो हलवाई लोग होते हैं ना, एक स्पेशल कपड़ा इस्तेमाल करते हैं जिसको सिलाकर बनाया जाता है। आसानी से ऐसे कोन से या फिर सॉस बॉटल से भी बन जाती है। तो क्या चीज़ का इंतज़ार है, बनाते हैं ना। ये देखिए सही लग रही है ना बिल्कुल, लेकिन नहीं है सही दोस्तों। प्रॉब्लम ये है कि तेल बहुत ठंडा है और ये चपटी बनेगी बिल्कुल, चाशनी भी नहीं पिएगी। तो इसका इलाज क्या है, तेल को अच्छी तरह गर्म करना या फिर घी को अच्छी तरह गर्म करना। और अब मैंने तेल को अच्छी तरह गर्म कर लिया है। देखिए तेज़ आंच में जलेबी कितनी अच्छी तरह बनती है, बनाते साथ ये फूल भी रही है। बहुत आसान है यार जलेबी बनाना। आप देखिए ऐसे गोल गोल घुमाना है, बीच से मैंने स्टार्ट किया, बाहर की तरफ लेकर आया और ऐसे एक डंडी से ख़त्म कर दिया। जलेबी की शेप बनाने के बाद आपको फ्लेम को मीडियम रखना है ताकि ये अच्छी तरह सिक जाए। और चार पांच जलेबी बनाने के बाद रुक जाइएगा क्योंकि तेल ठंडा हो जाता है ना, और फिर से जलेबी चपटी होने के चांस हो जाते हैं। मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट में ये सिक जाएगी बिल्कुल। जब ये जलेबी सिक रही है तभी मैं आपको ये टच कर कर दिखाता हूँ। देखिए कितनी कुरकुरी बनी है। जो अभी नई नई डाली है ना वो थोड़ी सी नरम है, जैसे जैसे ये सिकती है ना कुरकुरी बन जाती है।
आपको अगर जलेबी ज़्यादा कुरकुरी पसंद है तो इसको पूरा ब्राउन भी कर सकते हैं। ये मैं मीडियम क्रिस्पी बना रहा हूँ तो मैं इसको फटाफट से उठाकर चाशनी में डाल रहा हूँ। सॉरी, मेरे हाथ से कैमरा कवर हो गया। जलेबी को उठाकर फटाफट से चाशनी में रखना है। पाँच सेकेंड में अपनी जलेबी रेडी हो जाएगी। आप सोच रहे हो कि ये दूसरी वाली कहाँ से आ गई? ये मैंने पहले बनाई थी दोस्तों, पाँच मिनट पहले रखी थी। बस हल्का सा कलर का डिफरेंस है। जो जलेबी में जूस पीने का प्रोसेस होता है ना, वो तो पाँच सेकंड में ही हो जाता है। मैं आपको क्लोज़अप कर कर दिखाऊंगा। तो प्रोसेस यही है दोस्तों, जलेबी बनाने का कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है। बस आपको क्या-क्या नहीं करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आप जलेबी को आराम से इसमें डालोगे तो वो चाशनी नहीं पीती है और फिर वो शक्कर पारे जैसी लगती है। यहाँ पर मैंने तीन जलेबी को अलग-अलग तरीके से डुबाया है और ये देखिए, पहले वाले को अच्छी तरह डुबा दिया, दूसरी वाले को एक डुबकी दी है बस अंदर और फिर से वो ऊपर आकर तैर रही है, और तीसरी वाली को मैंने बस रखा है ताकि ये चाशनी अपने आप से पी ले। बहुत सारी रेसिपीज़ में चाशनी कम बनाई जाती है या फिर बड़े बर्तन में होती है ना, तो इतना ही उसको मौका मिलता है। तीनों रेडी है, फ़र्क देख लीजिए आप। अगर बैटर में कलर मिलाया जाता तो पता ही नहीं चलता, क्योंकि बाहर बाहर तो दिखती कि चाशनी की कोटिंग है, अंदर गई है कि नहीं गई है वो किसको पता है। तो चलिए दोस्तों, बातें ज़्यादा नहीं करते, मैंने आपको मेरा वाला इजी तरीका दिखा दिया है। मैंने जलेबी में एक साल से ज़्यादा काम किया था पहले और तब जाकर सीखा जलेबी बनाने का तरीका, और अभी मैं आपके साथ वो शेयर कर रहा हूँ। आप ज़रूर से try करना, ये इंस्टेंट तरीका भी बहुत टेस्टी बनता है। इसमें अरारोट, कॉर्नफ्लावर, चावल का आटा, ये सब कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ मैदा से भी बहुत कुरकुरी जलेबी बन जाती है। बस ये प्रोसेस फॉलो कीजिएगा। जलेबी और बनाई है मैंने और अभी मैं आपको ये डुबा कर दिखाता हूँ। ये देखिए कैसे एक ही बार में जलेबी कैसे चाशनी को एब्जॉर्ब कर रही है। इसी वजह से हम लोग ने ज़्यादा चाशनी बनाई थी। मैंने दो कटोरी चीनी से चाशनी बनाई थी तो ये हल्की सी बच रही है लास्ट में। अगर आप डेढ़ कटोरी से बनाओगे तो सारी ख़त्म हो जाएगी। बस लास्ट वाली जलेबी को डुबाने में प्रॉब्लम आती है। बची हुई चाशनी में गेहूं का आटा मिला लीजिए, उसमें आप हल्की सी सौंफ मिलाइएगा और तवे पर चिल्ले जैसे सेक लीजिए, बहुत टेस्टी लगेंगे। अपनी instant jalebi बिल्कुल रेडी है और रहा नहीं जा रहा है तो एक खाकर सुनाता हूँ आपको। कुरकुरापन तो चलिए आवाज़ में आपको सुनाई दे रहा है, आपको इसका जूसीनेस भी दिखाता हूँ।
क्या परफेक्ट जलेबी बनी है यार, आप भी ट्राई कीजिए। जो भी ये खाएगा शौक हो जाएगा कि ये घर में बनी हुई जलेबी है और इतनी आसानी से बन जाती है। दोस्तों अपनी चटोरी फैमिली में सत्तर लाख से ज़्यादा मेंबर्स हो चुके हैं, उसी खुशी में मैंने ये जलेबी बनाई थी और थोड़ा सा मैंने इसमें पिस्ता भी सजा दिया है। आप भी ट्राई कीजिएगा। मिलता हूँ जल्द एक और रेसिपी के साथ। घर में रहिए, खुश रहिए और ऐसी आसान कम सामान से बनने वाली रेसिपीज़ ट्राई कीजिए। Bye bye.